नमशकर दोस्तों वन इंडिया मैं प्रशानत आप सब ही का स्वागत करता हूँ नहीं फिकी जा सकी थी इस तरीके से न्यूजलेंड ने भारत को तीन दिनों के अंदर हरा दिया इस आर के बाद जैसे की उमीद थी टीम इंडिया की जम कर आलोचना होगी और हुआ भी वही विराट कोली के साथ साथ टीम इंडिया के जो जम कर खरी खोटी शोचल मीडिया पर सुनाए गई है इंग्लेंड के पूर कप्तान माइकल वॉन और इंडियन क्रिकेट फैंस के बीच तो हमेशा सही 36 कांगरा रहता है टीम इंडिया कोई भी सीरीज केल रही हो या नहीं माइकल वॉन के पास हमेशा टीम इंडिया के लिए कुछ न कुछ कहने के लिए जरूर होता है One Team India को लेकर अपनी उल्टी सीधी टिपनियों की वज़े से कई बार ट्रोल भी हो चुके हैं लेकिन वो बाज नहीं आते और इस बार तो उन्हें ऐसा मौका मिला जिसका वो लंबे समय से जैसे इंतजार कर रहे थे ICC World Test Championship के Final Match से पहले One ने प्रेडिक्शन किया था कि New Zealand खेदाब जीदेगा लेकिन तब भारती क्रिकेट फैन्स ने उनकी क्लास लगा दी थी World Test Championship Final में हार के बाद One ने अपने ट्वीट के जरीए Final हारने के बाद गमजदा फैन्स के जखमों पर नमक छड़क दिया है One ने ट्वीटर पर लिखा मुझे लगता है मुझे हजारों इंडियन क्रिकेट फैन से माफी मांगने पड़ीगी मैंने प्रेडिक्ट किया था कि New Zealand World Championship खेताब जीदेगा माइकल बॉन ने मैच के बाद एक और ट्वीट करते हुए कहा कि 5 मिलियन की आबादी वाले देश ने 1.3 बिलियन आबादी वाले देश को हरा दिया भारी भर कम पैसा और साधन से कुछ नहीं होता इसका इस्तमाल करना आना चाहिए वेल डन न्यूजिलेंड बदा दे भारत की दूसरी पारी महज 170 रनों पर आउट हो गई थी और न्यूजिलेंग के सामने तिरुपन ओबरो में 149 रन बनाने का टार्गेट आया था लक्ष का पीछा करने उतरी न्यूजिलेंड को अश्मिन ने दो जटके जल्दी जल्दी दिये थे लेकिन इसके बाद टेलर और विलियम सन पिच पर जम गए और शानदार पार्टनर्शिप कर न्यूजिलेंड को जीत दिला दी विलियम सन ने जहां 52 रन बनाए वही वरोस टेलर ने 47 रनों की पारी खेली काईल जमिन सन कुन की शानदार की इन बाजी के लिए फ्लर अफ दा मैच का खेताब दिया क्या फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें One India के साथ